नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज के सेशन में अपन बात करेंगे अक्टूबर माह के जो फोर्थ वीक के अंदर रोजगार समाचार निकला है उसकी चर्चा करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है, बीच में आप अगर स्किप करोगे तो जानकारी आपको अधूरी मिल पाएगी। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो वीडियो है उसमें देखते हैं कि डिपार्टमेंट का नाम है प्यारे बच्चों पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट महाराष्ट्र। इसके अंदर जो पोस्ट है वो देखिएगा, जूनियर इंजीनियर की है, सिविल इलेक्ट्रिकल की, स्टेनोग्राफर, लेबोरेटरी असिस्टेंट, ये इक्कीस सौ नौ पदों के लिए है, विज्ञापन जारी हो चुका है। लास्ट डेट है इसके लिए आवेदन करने की छः नवंबर। आप छः नवंबर तक है जो कि इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन कर सकते हो। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन देखिएगा, आपके पास बारहवीं पास प्लस डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए पोस्ट के अनुसार। और एज लिमिट देखिएगा अठारह से पचपन साल इसके अंदर निर्धारित की है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आपको एक हज़ार रुपये देने हैं। इसके अलावा अगर आप रिजर्व कैटेगरी के अंदर हो तो आपको नौ सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे अपन बात करें तो देखिएगा डिपार्टमेंट का नाम है, ये यहाँ गलत टाइप हुआ है, करंट की जगह क्या करेंसी नोट प्रेस यानी कि सी एन पी नासिक के अंदर है। और पोस्ट कौन कौन सी है वो देखिएगा, सुपरवाइज़र और आर्टिस्ट जैसे ग्राफिक डिजाइनर और सेक्रेटरी असिस्टेंट। कुल पद है एक सौ सत्रह। आवेदन करने की अंतिम तिथि है अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस। आप अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस तक इसके लिए आवेदन कर सकते हो। Education qualification ITI, graduation, diploma post wise आपके पास अगर है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट प्यारे बच्चों अठारह से अट्ठाईस साल निर्धारित की गई है। कितनी है? अठारह से अट्ठाईस साल है। इसके अंदर मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है। और एप्लीकेशन फ़ी देखिएगा, अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको छः सौ रुपये देने हैं। अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको दो सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है प्यारे बच्चों, तो यहाँ से आप अपने आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट अपन देखते हैं, डिपार्टमेंट का नाम है हिमाचल प्रदेश से पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि एच पी पी एस सी, इसके अंदर जो पोस्ट है वो है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि पीजीटी और नंबर ऑफ वैकेंसीज पाँच सौ पिचासी, लास्ट डेट है तेरह नवंबर दो हज़ार तेईस से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिएगा, BA BEd BS TC MA BTech आपके पास पोस्ट वाइज है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट है अठारह से पैंतालीस साल। कितनी है? अठारह से पैंतालीस साल है प्यारे बच्चों। और एप्लीकेशन फ़ी अपन देखते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट उनको चार सौ रुपये देने हैं। इसके अलावा एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए सौ रुपये है जो आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है Uttarakhand subordinate service selection commission यानी कि U K triple S C post है इसके अंदर है असिस्टेंट सोशल वेलफेयर ऑफिसर, इसके अलावा reader, office assistant grade third. Total number of vacancies की बात करें तो 220 है। कितने? 220 है। लास्ट डेट है प्यारे बच्चों तेईस नवंबर 2023 से। तेईस नवंबर तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन इसके अंदर मांगी है प्यारे बच्चों। और एज लिमिट देखिएगा, एज लिमिट है इसके अंदर 18 से 42 साल। कितनी है? 18 से 42 साल है। एप्लीकेशन फ़ी देखते हैं, जनरल ओबीसी कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आपको तीन सौ रुपये देने हैं। एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आपको एक सौ पचास रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। तो ये आगे अपन बात करते हैं जो नेक्स्ट डिपार्टमेंट है वो देखिएगा। डिपार्टमेंट का नाम है नेशनल हेल्थ मिशन यानी कि एन एच एम मध्य प्रदेश के अंदर वैकेंसीज निकली हुई है। पोस्ट है ophthalmic assistant, number of vacancies है 92, लास्ट डेट है 14 नवंबर। क्वालिफिकेशन देखिएगा, बारहवीं pass plus diploma in ophthalmic technology के अंदर आपने कर रखा है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट है 21 से 43 साल। कितनी है? 21 से 43 साल है। और ये नीचे ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों।
नेक्स्ट है Uttar Pradesh subordinate service selection commission है यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर है और पोस्ट है प्यारे बच्चों स्टेनोग्राफर, नंबर ऑफ वैकेंसी दो सौ सतहत्तर, लास्ट डेट है छः नवंबर दो हज़ार तेईस। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं पास है, एज लिमिट अठारह से चालीस साल इसके अंदर निर्धारित की गई है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो सभी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको पच्चीस रुपये देने हैं और ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है Maharashtra public service commission MPSC के अंदर है प्यारे बच्चों, पोस्ट है वो देखिएगा स्टेट टैक्स टैक्स इंस्पेक्टर, इसके अलावा tax assistant, divisional information officer, कुल वैकेंसीज है इक्यासी सौ नवासी, लास्ट डेट है इकतीस अक्टूबर। क्वालिफिकेशन देखिएगा बारहवीं plus degree diploma post wise आपके पास है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से अड़तीस साल इसके अंदर निर्धारित की गई है प्यारे बच्चों। एप्लीकेशन फ़ी दी हुई है, अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो तीन सौ चौरानवे रुपये देने हैं, रिजर्व कैटेगरी के अंदर आप आप आते हो तो आपको दो सौ चौरानवे देने हैं। ये एमपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट देखिएगा Indian Oil Corporation Limited IOCL, post है ट्रेड, इसके अलावा टेक्नीशियन अप्रेंटिस से कुल वैकेंसी है सत्रह सौ बीस से, लास्ट डेट है बीस नवंबर दो हज़ार तेईस से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिएगा, आईटीआई आपने कर रखी है पोस्ट वाइज तो आप आवेदन कर सकते हो, बीएससी बीकॉम वाले भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट है अठारह से चौबीस साल और ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक दिया हुआ है वो ये है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे अपन बात करते हैं, देखिएगा central industrial security force CISF के अंदर है, हेड कांस्टेबल पद का नाम है, टोटल इसके अंदर पोस्ट है दो सौ पंद्रह, लास्ट डेट अठारह अट्ठाईस नवंबर और एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं पास आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट अठारह से तेईस साल इसके अंदर प्यारे बच्चों निर्धारित की गई है। Application fee general OBC EWS category के जो कैंडिडेट हैं उनको सौ रुपये देने हैं, अदर कैटेगरी वाले इसके लिए फ्री में आवेदन कर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे अपन देखते हैं, डिपार्टमेंट का नाम है power grid corporation of India limited PGCIL।
पोस्ट है इंजीनियर ट्रेनी, कुल पद है इसके अंदर एक सौ चौरासी, लास्ट डेट है 10 नवंबर 2023। Education qualification B, BTech, BSc, BSc आप इलेक्ट्रिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स में आपने बीटेक कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट है मैक्सिमम 28 साल, कितनी है? 28 साल है प्यारे बच्चों इसके अंदर। और एप्लीकेशन फ़ी की अपन बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी देखिएगा, एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए निःशुल्क है। अदर जो कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको पाँच सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। नेक्स्ट है नेशनल हेल्थ मिशन यानी कि एन एच एम जसपुर और पोस्ट का नाम है community health officer and staff nurse. कुल पद है तिरानवे, अंतिम तिथि है छः नवंबर दो हज़ार तेईस। Education qualification GNM, BSc nursing आपने कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हो। मिनिमम एज इसके अंदर 18 साल है वो निर्धारित की गई है। कितनी है? 18 साल निर्धारित की गई है प्यारे बच्चों। और एप्लीकेशन फ़ी की अपन बात करें तो जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको तीन सौ रुपये देने हैं। ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हो तो दो सौ रुपये, एससी एसटी कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आपको सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है प्यारे बच्चों, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट अपन बात करते हैं तो देखिएगा All India Institute of Medical Sciences यानी कि एम्स बिलासपुर के अंदर है जूनियर रेजिडेंट के 141 पदों के ऊपर विज्ञापन जारी हो चुका है। आप 4 नवंबर 2023 तक इसके लिए आवेदन कर सकते हो। क्वालिफिकेशन है मेडिकल डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। एज लिमिट मैक्सिमम इसके अंदर 30 साल निर्धारित की गई है प्यारे बच्चों। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो आप अगर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर आते हो तो आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपये देने हैं। इसके अलावा एससी और एसटी कैटेगरी के अंदर आते हो तो पाँच सौ नब्बे और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आप फ्री में इसके लिए आवेदन कर सकते हो। ये ऑफिशियल वेबसाइट है एम्स बिलासपुर की, तो यहाँ से आप डिटेल में नोटिफिकेशन है वो चेक कर सकते हो। आगे देखिएगा डिपार्टमेंट का नाम है प्यारे बच्चों बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन यानी बीटीएससी पोस्ट है, ITI instructor, number of vacancies 910 हैं और लास्ट डेट की बात करें तो तीन नवंबर। क्वालिफिकेशन आईटीआई इसके अंदर है, ट्रेड वाइज आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। एज लिमिट 21 से 27 साल इसके अंदर प्यारे बच्चों निर्धारित की गई है।
एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी और एमबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको छः सौ रुपये देने हैं। एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट उनको एक सौ पचास रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे अपन बात करें, नेक्स्ट देखिएगा, Rajasthan state pollution control board R S P C B post है law officer grade second, junior scientific officer यानी कि जीएसओ और कुल पद एक सौ चौदह, अंतिम तिथि है सत्रह नवंबर 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिएगा, लॉ ग्रेजुएट, एमएससी, एमएस या एमटेक, एमई आपने कर रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो इस पोस्ट के लिए। और एज लिमिट की बात करें तो 18 से 40 साल निर्धारित की गई है। ऑफिशियल वेबसाइट है environmental dot Rajasthan dot G O V dot, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। पोस्ट है प्यारे बच्चों, डिपार्टमेंट का नाम है सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी और पोस्ट का नाम है एस सब इंस्पेक्टर, कुल पद एक सौ ग्यारह, अंतिम तिथि है उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं साइंस के साथ प्लस आईटीआई सिविल इंजीनियरिंग आपने कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट है अठारह से तीस साल। एप्लीकेशन फ़ी है ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो सौ दो सौ रुपये देने हैं। अदर जो कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए निःशुल्क है। ये एसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है अगला जो डिपार्टमेंट है वो देखिएगा, national institute of mental health and neuro science, इसमें पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर, कुल पद एक सौ इकसठ, अंतिम तिथि अठारह नवंबर 2023 है। बीएससी नर्सिंग वाले आवेदन कर सकते हैं। मैक्सिमम एज है पैंतीस साल इसके अंदर निर्धारित की गई है। <coughs> सॉरी, एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो आप अगर S C S T category के कैंडिडेट हो तो आपको आठ सौ पिचासी रुपये देने हैं। अदर जो कैटेगरी कैंडिडेट है उनको ग्यारह सौ अस्सी रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों, Sorry, airport authority of India cargologist and allied services company limited के अंदर पद है प्यारे बच्चों असिस्टेंट, कुल पद है 436, अंतिम तिथि है 15 नवंबर 2023। बारहवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट है इसके अंदर 27 साल है जो कि निर्धारित की गई है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी है देखिएगा ओबीसी कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो पाँच सौ रुपये देने हैं। S C S T E W S category के जो कैंडिडेट हैं उनको सौ रुपये, ओबीसी जनरल वालों को पाँच सौ। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है department of Maharashtra sorry Maharashtra public service commission MPSC post associate professor और लेक्चरर तीन सौ अठहत्तर पद हैं, नौ नवंबर तक आवेदन कर सकते हो। मास्टर डिग्री पीएचडी डिग्री आपके पास है तो आवेदन कर सकते हो। 19 से 45 साल इसके अंदर है आयु सीमा निर्धारित की गई है। एप्लीकेशन फ़ी है इसके अंदर है अनरिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनको सात सौ उन्नीस रुपये देने हैं। अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनको चार सौ उनचास रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों देखिएगा Jawaharlal institute of post graduate medical education and research यानी कि JIPMER post specialist nursing officer pharmacist x-ray technician, कुल पद है सत्तानवे, सोलह नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है, मिनिमम एज इसके अंदर 18 साल है जो कि निर्धारित की गई है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो ओबीसी ईडब्ल्यूएस अनरिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट उनको पंद्रह सौ रुपये देने हैं, एससी एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट उनको बारह सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है डिपार्टमेंट का नाम है प्यारे बच्चों Jharkhand staff selection commission, post है लोअर डिवीजन क्लर्क और स्टेनोग्राफर, आठ सौ चौंसठ पद हैं इसके अंदर है। अंतिम तिथि एक दिसंबर है। बारहवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट है अठारह से पैंतीस साल। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो S C S T category के जो कैंडिडेट उनको पचास रुपये, बाकी जो कैटेगरी के जो कैंडिडेट उनको सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे अपन बात करें तो प्यारे बच्चों देखिएगा Haryana state electronics development corporation limited है, उसके अंदर वैकेंसी निकली हुई है। पोस्ट का नाम है network engineer, junior programmer, system analyst, दो सौ तेरह पद हैं, दो नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन है पोस्ट वाइज डिप्लोमा डिग्री आपके पास होना चाहिए। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो।
नेक्स्ट है प्यारे बच्चों सेंट्रल रेलवे के अंदर, सेंट्रल रेलवे के अंदर जो पोस्ट है वो है सीनियर टेक्निकल एसोसिएट 135 पद हैं। 25 अक्टूबर तक आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इंजीनियरिंग डिग्री इसके अंदर मांगी है। 18 से 33 साल है उम्र है। Application fee S C S T O B C E W S category के जो कैंडिडेट हैं उनको दो सौ पचास रुपये देने हैं और अदर जो ऑल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको पाँच सौ रुपये देने हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है सूरत म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन यानी कि एसएमसी के अंदर है अप्रेंटिस से कुल पद है एक हज़ार, तीस अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हो। बारहवीं plus ITI BA BCom आपने कर रखी है, मिनिमम एज अठारह साल है और ये नीचे ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट देखिएगा प्यारे बच्चों, डिपार्टमेंट है Odisha subordinate staff selection commission O triple S C post है लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर और फॉरेस्ट गार्ड सत्ताईस सौ बारह पद हैं, बीस नवंबर अंतिम तिथि है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अपन बात करें तो देखिएगा दसवीं बारहवीं, बारहवीं आपने साइंस के साथ plus course in animal husbandry and animal production आपके पास है तो आवेदन कर सकते हो। 18 से 38 साल इसके अंदर आयु सीमा निर्धारित की गई है और ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। तो प्यारे बच्चों बात करें तो लगभग 24 डिपार्टमेंट है, उसके अंदर अलग-अलग जो वैकेंसीज है वो निकली हुई है। अक्टूबर माह के फोर्थ वीक का जो रोजगार समाचार था वो मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर किया है। तो आपके लायक अगर कोई जानकारी है तो आप अप्लाई कर दीजिएगा। इसके अलावा आपके जो फ्रेंड तैयारी कर रहे हैं तो उनके साथ भी इस जानकारी को शेयर कीजिएगा। हो सकता है वो जिस भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे वो इस वीडियो के अंदर है, इस सेशन के अंदर है, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदा हो सकता है और आपके लिए है तो आप भी अंतिम तिथि का इंतज़ार किए बगैर इसके लिए आवेदन कर दीजिएगा और अपनी जो तैयारी है उसको उस अंतिम रूप से सुचारू रूप से आगे बढ़ाते रहिएगा। चलिए बच्चों एक छोटी सी जानकारी आपको और देना चाहता हूं कि आप अगर तैयारी कर रहे हो तो हमारी टीम आपकी सुविधा के लिए डेली करंट अफेयर है जो फ्री में लेकर आ रही है, निःशुल्क आपको मिलने वाला है। तो आप Infusion Notes का इंस्टाग्राम या टेलीग्राम चैनल है वो आप फॉलो कीजिएगा, वहाँ से आपको डेली करंट अफेयर है वो बिल्कुल फ्री में, आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा, बिल्कुल आपको फ्री में पढ़ने को मिलेगा। बच्चे बात करें तो हर एग्जाम के अंदर करंट अफेयर के 10-15 क्वेश्चन आते हैं, तो आप हमारे साथ जुड़िएगा और अपनी करंट अफेयर की तैयारी को बेहतर से बेहतर कीजिएगा, जिससे आपका करंट अफेयर का टेंशन है वो ख़त्म हो जाए। इसके अलावा आप अगर कहीं नहीं जा सकते, घर बैठे अपनी तैयारी को और बेहतर करना चाहते हो या कोचिंग भी कर रहे हो तो हमारी टीम आपकी सुविधा के लिए हर एग्जाम के Handwritten Notes लेकर आई है। तो आप जिस एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो तो आपको विजिट करना है W W dot Infusion Notes dot com. वहाँ पर आपको आपका पसंदीदा कोर्स है वो मिल जाएगा। पहले आपको सैंपल पढ़ने हैं, सैंपल नोट्स का कोई चार्ज आपको नहीं देना है, फ्री में आप पढ़ सकते हो। आप कंप्लीट नोट्स खरीदना चाहते हो तो वहाँ पर मोबाइल नंबर दिए हुए हैं, उनके ऊपर आप कॉल कीजिएगा और हमारी टीम आपकी भरसक भरपूर तैयारी के लिए हेल्प करेगी। आपको नोट्स से संबंधित या भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी पूछनी है तो बेझिझक आप हमारी टीम से पूछेगा, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद, राम राम।